हरिओम, आप लोगों का Maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है coreldraw में एक पेपर कटिंग का इफेक्ट आप कैसे क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। अभी देखो इधर क्या है, कुछ टेक्स्ट को मैंने ऑलरेडी टाइप करके रखा है, अभी इसको साइड में लेता हूँ। अभी ये देखो ये क्या है, कटिंग करके है, तो पहले इसको क्या है कॉपी कर लेता हूँ मैं, कंट्रोल सी किया मैंने तो कॉपी बन गया। अभी अभी इसको एक शेड देता हूँ मैं, इधर येलो में थोड़ी देर तक होल्ड करता हूँ, होल्ड करके इसको क्या है शेड दिया मैंने। अभी इसको मुझे क्या करना है, एक इनर शेडो क्रिएट करना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर शेडो टूल में आता हूँ। शेडो टूल में आने के बाद अभी देखो इधर क्या है, प्रॉपर्टी बार में आपको ड्रॉप शेडो और इनर शेडो करके है। अगर आपके पास पुराना वर्जन है तो उसको कैसे करना है उसके बारे में मैं क्या करता हूँ, एंड स्क्रीन में एक वीडियो देता हूँ, उसको देख के आप कर सकते हैं। सो अभी मैं क्या करता हूँ, अभी के लिए इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग किया मैंने। सो ड्रैग करने के बाद देखो अभी ये शेडो क्या है, आउटर शेडो आ गया। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इनर शेडो टूल क्लिक करता हूँ तो देखो अभी इनर साइड में आ गया ये। सो अभी ये क्या है, थोड़ा आपको डार्क लग रहा है, तो अभी इसको क्या है, फेदर है, एक टेन रखता हूँ मैं, टेन रखा है। और इसका जो ओपेसिटी है इसको क्या है, एक फोर्टी रखता हूँ मैं, थोड़ा लाइट किया मैंने। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, जो कॉपी किया था उसको पेस्ट कर लेता हूँ। कंट्रोल we बोलने से देखो ये पेस्ट हो गया। सो अभी मुझे क्या करना है, इस टेक्स्ट को सेंटर से ऐसे कट करना है। तो उसके लिए एक फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए यहाँ तक लेता हूँ मैं। सो एक लाइन बन गया। अभी अभी ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करो आप, सिलेक्ट करके ई और सी बोलो तो क्या हो गया, अभी ये लाइन सेंटर में आ गया। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्रॉप टूल के अंदर क्या है, इधर नाइफ करके टूल है, इसको लेता हूँ मैं। इसको लेके जैसे ही देखो इस लाइन के एज पे आता हूँ तो देखो भी एज करके ये दिखा रहा है आपको, लाइन पे जैसे आता हूँ एज करके दिखा रहा है। अभी ये क्यों दिखा रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप टू ऑब्जेक्ट को एक्टिव रखा है, इसको कभी भी आपको एक्टिव रखना है। अभी देखो इसको कट करने से पहले इस टेक्स्ट मैटर को सिलेक्ट रखते हुए आपको क्या करना है, इधर नाइफ टूल लेना है। नाइफ टूल में आने के बाद आपको क्या करना है, इधर लाइन के ऊपर आना है। जैसे ही एज करके आपको ये स्नैप होता है तभी क्लिक को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके इस एज पे आके इधर क्या है, राइट साइड में आके इधर क्लिक छोड़ देता हूँ मैं। तो देखो भी एक बार मूव टूल लेके अभी मैं इसको ड्रैग करता हूँ तो देखो ये क्या हुआ है, कट हुआ है। ये समझ में आ गया आपको। अभी इसको क्या है, एक बार अंडू करता हूँ मैं। सो अंडू करने के बाद अभी मुझे क्या करना है, इसको स्क्यू करना है। इसको और एक बार क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये रोटेशन का पॉइंट आ गया। अभी इस पॉइंट को क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए एक बार एक स्टेप स्क्यू किया मैंने, तो देखो अभी ये समझ में आ रहा है आपको। इसी तरह क्या है, जो बॉटम में है इसको भी क्लिक करता हूँ और एक बार क्लिक करो आप, इसको क्या है, इसको भी राइट साइड ही लेना है। कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ मैं, एक ही स्टेप लिया मैंने, तो देखो भी ऐसे स्क्यू हो गया। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को सिलेक्ट करके आप क्या करो, डिलीट करो। डिलीट करने के बाद अभी इसको एक बैकग्राउंड लेता हूँ मैं। सो अभी देखो एक रेक्टेंगल लेता हूँ, लेके इसको एक स्क्वायर लिया मैंने। अभी इसको क्या है, एक लाइट शेड देता हूँ। अभी ये ऊपर है, इसको शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो ऐसे नीचे आ गया। अभी आपको क्या करना है, पिक टूल लेके इसको सिलेक्ट करता हूँ, जो टॉप में जो कट हुआ पोर्शन है इसको सिलेक्ट करते हुए अभी मैं इसको क्या करता हूँ, एक वाइट कलर दे देता हूँ।
और इसको क्या है एक ग्रे कलर देता हूँ मैं, थोड़ा जो बैकग्राउंड है इससे भी थोड़ा डार्क कलर दिया है मैंने। सो इतना करने के बाद अभी ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस पोर्शन को सिलेक्ट करके इसको दोनों को क्या है ग्रुप करता हूँ मैं। ग्रुप करके थोड़ा अगर आप चाहे तो इसको क्या है ऐसे मूवमेंट आप कर सकते हैं, थोड़ा मूवमेंट दिया मैंने। सो इतना देने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक शेडो क्रिएट करता हूँ। अभी आपको क्या करना है, फिर से इधर शेडो टूल में आना है, आके इधर क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ मैं। सो इसको थोड़ा एंगल कर लेता हूँ, ऐसे ऊपर की तरफ लेता हूँ थोड़ा। सो देखो अभी ऐसे आ गया, लेकिन ये अभी देखो ये क्या है, इनर शेडो आ गया। अभी इधर आपको इनर शेडो दिखा रहा है, तो अभी मैं क्या करता हूँ ड्रॉप शेडो करता हूँ, तो देखो भी ऐसा आ गया। सो इसको और थोड़ा ऐसे नज़दीक लेता हूँ मैं। सो देखो भी ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो पेपर जैसे कट करके ऐसे ऊपर हमने रखा है वैसे आपको ये लग रहा है। अगर आप चाहे तो इसका जो स्प्रे है यानी फेदरिंग है, इसको क्या है अभी ट्वेल्व रखता हूँ मैं, थोड़ा कम किया मैंने। सो इसका डिस्टेंस भी कम ज़्यादा आप करके इसको आप चेक कर सकते हैं। अगर समझो आपके पास कौन सा भी पुराना वर्जन है तो उसमें आप कैसे वर्क कर सकते हैं उसके बारे में भी बताऊंगा आपको। अभी देखो इन सबको सिलेक्ट करके ऐसे साइड में लिया मैंने। अभी क्या है इधर पेपर करके है, इसको लेता हूँ मैं। अभी देखो इसको क्या है एक बार कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी किया मैंने तो कॉपी हो गया। कॉपी करने के बाद अभी इसको क्या है एक शेड देता हूँ मैं, येलो में थोड़ी देर तक होल्ड करके इस शेड को दिया मैंने। सो अभी मुझे क्या करना है, इसमें इनर शेडो क्रिएट करना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, शेडो टूल लेके इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप। सो ड्रैग करने के बाद अभी देखो ये इनर शेडो आ गया। अभी अभी इधर क्या है, जो कॉपी किया था मैंने उसको पेस्ट कर लेता हूँ। कंट्रोल we किया मैंने तो पेस्ट हो गया। अभी के लिए क्या है, ये जो बैकग्राउंड है इसको साइड में रखता हूँ। सो इधर मुझे क्या है सेंटर में कट करना है। अगर समझो आपके पास पुराना वर्जन है तो पहले आप ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लो। ड्रॉ करने के बाद दोनों को सिलेक्ट करके ई और सी बोलना है, तो ये सेंटर में आ गया। अभी इसको क्या है, लाइन को सिलेक्ट रखते हुए शिफ्ट के साथ इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करता हूँ मैं। बैक माइनस फ्रंट करने के बाद देखो अभी ये सेंटर से ऐसे कट हुआ है। इसको पहले ब्रेक कर लेता हूँ। इसके ऊपर राइट क्लिक करो आप, राइट क्लिक करके ब्रेक करो अपार्ट करके है, कंट्रोल के भी आप बोल सकते हैं। सो इसको क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ये ब्रेक हुआ है। अभी देखो ब्रेक करने के बाद अभी देखो ये क्या है, पी पी के बीच में जो ये सर्कल आता है वो आपको नहीं दिख रहा है, ऐसे ड्रैग करो आप। सो इतना ही सेलेक्ट होता है। इसको क्या है फ्रंट माइनस बैक बोलो आप, तो देखो अभी ऐसा हो रहा है। अभी इसको भी क्या है फ्रंट माइनस बैक बोलता हूँ और इसको भी ऐसे ही सिलेक्ट करके फ्रंट माइनस बैक बोलो आप। अभी ये जो ऊपर का जो पोर्शन है इन सबको ऐसे ड्रैग करके सिलेक्ट करता हूँ तो देखो भी ये सब सिलेक्ट हुआ है। इसको क्या है वेल्ड बोलता हूँ मैं, तो सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। अभी क्या है बॉटम का जो पोर्शन है इसको सब ऐसे बाहर से ड्रैग करके सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके इसको भी आपको क्या करना है वेल्ड करना है। अभी इसको एक बार क्लिक करके अभी क्या करता हूँ इसको भी स्क्यू कर लेता हूँ। कंट्रोल को होल्ड करते हुए ये एक स्टेप स्क्यू किया मैंने। अभी इसको सिलेक्ट करके और एक बार क्लिक करो, इसको भी क्या है ऐसे स्क्यू कर लेता हूँ। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है एक वाइट शेड देता हूँ मैं। अभी इसको क्या है एक ग्रे शेड दिया मैंने।
अभी देखो इधर जो बैकग्राउंड के लिए रेक्टेंगल रखा था इसको इसके नीचे लेता हूँ मैं। सो इतना लेने के बाद अभी इसको सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट के साथ इसको सेलेक्ट करो आप, दोनों को सेलेक्ट करके ग्रुप करता हूँ। ग्रुप करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इधर शेडो टूल लेता हूँ, लेके इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करो आप, थोड़ा एंगल रखते हुए ऐसे लेता हूँ मैं। सो अभी देखो ये इनर शेडो है, इसको क्या है ड्रॉप शेडो टूल करता हूँ मैं। तो देखो अभी शेडो ऐसे नीचे की तरफ आ गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो ये क्या है, जैसे हम पेपर में कटिंग किए वैसा आपको लग रहा है। इसमें क्या है, मैंने पुराना और नए वर्जन में दोनों में आप कैसे इसको बना सकते हैं उसके बारे में बताया है। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।